हेलो डियर लर्नर, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः Special Education MCQ Marathon Class 13 यानी कि तेरहवीं मैराथन क्लास, जो कि आपके विभिन्न प्रकार के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही उपयोगी है, जिसमें आपको बहुत से क्वेश्चंस मिलेंगे, जो जिसमें आपको मिक्स क्वेश्चंस मिलेंगे कई प्रकार के, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel का लिंक भी मिल जाएगा, आप उसे क्लिक करके Telegram Channel को ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि वहाँ पर आपको जो भी MCQs की पीडीएफ है वहाँ पर उपलब्ध हो जाती हैं और आप आसानी से वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ये रहा आज का हमारा पहला सवाल। इससे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आपको मिलते रहेंगे और वो तभी मिलेंगे जब सब्सक्राइब करने के बाद आप नोटिफिकेशन दबा करके ऑल पर क्लिक करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल कि सहयोगात्मक अधिगम के मूलभूत तत्व कौन से हैं। जो हमारा कोलैबोरेटिव लर्निंग होता है उसके हम एलिमेंट्स की बात करते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सामूहिक प्रक्रिया, ऑप्शन बी आमने सामने वाली स्वस्थ अंतःक्रिया, ऑप्शन सी जवाबदेही यानी कि अकाउंटेबिलिटी, या फिर ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर 901 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, क्योंकि ये सारी चीज़ें मेन तत्वों के रूप में जानी जाती हैं, मानी जाती हैं और ये सभी हैं तो एक बेहतर कोलैबोरेटिव जो लर्निंग है वो होती है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन दूसरा 902 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 902 कि विकलांगजन अधिनियम के किस अध्याय में विकलांगजनों हेतु रोजगार सुनिश्चित करने की बात की गई है। यहाँ पर यानी कि जो एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड बात की गई है और पीडब्ल्यूडी एक्ट्स की बात है इसमें, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ की, तो आखिर किस अध्याय में है, तो हम देखते हैं ऑप्शन ए अध्याय 5 यानी कि चैप्टर 5 में, या फिर ऑप्शन बी अध्याय 6 यानी कि चैप्टर 6 में, ऑप्शन सी अध्याय 8 यानी कि चैप्टर 8 में, या फिर ऑप्शन डी अध्याय 13 यानी कि चैप्टर 13 में। तो क्वेश्चन नंबर 902 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है चैप्टर 6 से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 903 क्या कहता है कि हीव्स का अर्थ है। हीव्स का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए, चिंतन समस्या, ऑप्शन बी, दाढ़ी न आना, ऑप्शन सी, बालों का झड़ना। ये यहाँ पर झाड़ना लिखा है तो यहाँ पर डंडा नहीं रहेगा, केवल झड़ना रहेगा। यहाँ पर हेयर फॉल हो जाएगा। ऑप्शन डी, त्वचा में दरारें या ददोरे, मतलब जो रे रेसे आ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 903 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. त्वचा में ददोरे आ जाते हैं। हिप्स का मतलब जैसे छोटे छोटे बोलते हैं ना कि हमारे पास आ, सर आ, ये क्या हो गया, ऐसा लगता है कि आ, कोई चीज़ रिएक्शन कर गई है, थोड़े दाने टाइप पड़ जाते हैं, आ, लाल कलर के, आ, बड़े खुजलाते हैं, तो वो त्वचा में ददोरे आ जाते हैं, उसको हम हीव्स कहते हैं। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 904 क्या कहता है, थोड़ा बड़ा है इसलिए छोटा होना चाहिए, इसको छोटा कर लेते हैं। कि 904 क्या कहता है कि एक शिक्षक के रूप में आप यौन शिक्षा के बारे में क्या सोचते हैं, यानी कि जो सेक्स एजुकेशन है उसके बारे में अगर आप एक टीचर हैं तो क्या सोचते हैं। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, यह माता-पिता का कर्तव्य होना चाहिए कि वे अपने बच्चों को बताएं। ऑप्शन बी, इससे विद्यालय के वातावरण को बाधित होने की संभावना होने लगती है। ऑप्शन सी, सभी विद्यालयों में अनिवार्य कर देना चाहिए क्योंकि यह विद्यार्थियों को उनके नए शारीरिक बदलावों का समायोजन करने में सहायता मिलती है। ऑप्शन डी, जो इस प्रक-, जो इस पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, यहाँ पर जो लिखा है ये नहीं होगा, इस पर प्रतिबंध लगाना चाहिए तथा विद्यालयों में ऐसी शिक्षा नहीं देना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 904 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, कि सभी विद्यालयों में अनिवार्य कर दे। बिल्कुल, देखिए जब हम साइकोलॉजी में सारी अवस्थाएं पढ़ते हैं तो ये सब चीज़ें क्यों नहीं पढ़ सकते अगर हम डिटेल में पढ़ते हैं, जिससे हमें सभी चीज़ों की जानकारी रहेगी तो हम अनावश्यक गतिविधियां नहीं करेंगे, और जब अनावश्यक गतिविधियां करते हैं तो फिर हमें समाज कहता है कि गलत है, बहुत सारी चीज़ें। तो अगर हमें इस चीज़ की भी शिक्षा मिल जाए तो हम अवेयरनेस हो जाएगा हमारे अंदर, तो इसलिए ये अनिवार्य कर देना चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 905 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 905 कि ऑप्टोकॉन किससे संबंधित है। 905 ऑप्टोकॉन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए अधिगम अक्षम बच्चों से, ऑप्शन बी स्वलीन बच्चों से, ऑप्शन सी दृष्टिबाधित बच्चों से, ऑप्शन डी श्रवणबाधित बच्चों से। तो क्वेश्चन नंबर 905 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, दृष्टिबाधित बच्चों से है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 906 क्या कहता है, ये थोड़ा बड़ा है इसलिए इसको छोटा कर लेते हैं।
अब देखिए इसको, क्वेश्चन नंबर 906 क्या कहता है कि स्कूल प्रशासन कमजोर बच्चों के लिए आयोजित अतिरिक्त कक्षाओं में से कुछ आपको आवंटित करता है। मान लीजिए कि आप शिक्षक हैं या आप शिक्षिका हैं, तो अगर स्कूल प्रशासन आपको दे देता है कुछ अ-, अ-, अतिरिक्त कक्षाएं, तो आप एक अध्यापक के रूप में आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? तो देखते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, यह प्रतिवाद करेंगे और कक्षा में नहीं लेंगे। ऑप्शन बी, निर्णय के पुनर्विचार का आग्रह करेंगे। ऑप्शन सी, सभी विद्यार्थियों से कहेंगे कि वो स्वयं तैयारी करें। ऑप्शन डी, इसे अपने दायित्व के रूप में स्वीकार करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 906 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. बिल्कुल सही बात है, हमें स्वीकार करना चाहिए। हम शिक्षक किस बात के, अगर हम पढ़ाने से ही मना कर दें, मान लीजिए कि कोई क्लास एक्स्ट्रा आ रही है और हमें कभी-कभार ऐसी क्लास मिलती है, कभी-कभी मिल जाती है एक्स्ट्रा पढ़ाने के लिए। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि आप उस सब्जेक्ट में परिपक्व हों तो आपको जो प्रशासन है वो देना चाहे कि वो बहुत अच्छा पढ़ा लेते हैं, तो आनाकानी नहीं करना चाहिए, पढ़ा देना चाहिए। इससे आपको भी अनुभव बढ़ता है, आपको भी लर्निंग होती है, कुछ नया सीखने को मिलता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 907। क्वेश्चन नंबर 907 क्या कहता है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो 907, तो हम इसमें देखते हैं कि, अ, पहला हमारा पद है जैसे कि ऑटिज्म। ऑटिज्म क्या है? एक डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है, ठीक है। ये हमारा अगर पहला पद है ऑटिज्म तो ये एक डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है, यानी कि स्वलीनता क्या है, एक विकासात्मक समस्या है। तो फिर हियरिंग इंपेयरमेंट क्या है? अगर हियरिंग इंपेयरमेंट के बाद तो ये फिर ये क्या है? तो इन चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन सही है और कौन सा है चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए दृश्य समस्या यानी कि विजुअल प्रॉब्लम, ऑप्शन बी इंद्रिय जनित समस्या यानी कि सेंसरी प्रॉब्लम, ऑप्शन सी व्यवहारिक समस्या यानी कि बिहेवियर प्रॉब्लम, प्रॉब्लम या फिर ऑप्शन डी मानसिक समस्या यानी कि मेंटल प्रॉब्लम। तो क्वेश्चन नंबर 907 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्यों? हियरिंग इंपेयरमेंट इंद्रिय जनित समस्या है, यह आप बहुत अच्छे से जानते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 908 क्या कहता है कि दृष्टिबाधित बच्चों से संबंधित ब्रेल एटलस किस तरह का उपकरण है? ब्रेल एटलस किस तरीके का उपकरण है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए गणितीय उपकरण, ऑप्शन बी भौगोलिक उपकरण, ऑप्शन सी लेखन उपकरण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 908 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ये क्या है? भौगोलिक उपकरण है, जियोग्राफिकल एड्स है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 909 क्या कहता है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से। इस तरीके के भी प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए आपको सीरीज में मिलते हैं। तो देखते हैं जैसे कि पहला पद है सीवियर जो हियरिंग लॉस होता है जो एच I में, वो क्या होता है, इकहत्तर से नब्बे होता है, ठीक है। अब देखते हैं तो उसी तरीके से सीवियर I D, I D मतलब इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, तो फिर इसका कितना होता है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पचास से सत्तर I Q, option B पैंतीस से पचास I Q, option C बीस से पैंतीस I Q, option D सत्तर से पचासी I Q. तो क्वेश्चन नंबर 909 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, बीस से पैंतीस। अगर इससे बिलो हो जाएगा तो वो मतलब ट्वेंटी से बिलो हो गया तो सीधी सी बात है ये प्रोफाउंड लेवल में आ जाता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर 910 ये किस तरीके का विकार है, चलिए इसको भी देखते हैं हम। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 910 है कि खाना विकार का नया मान्यता प्राप्त विकार कौन सा है। देखिए आप एनोरेक्सिया नर्वोसा खाना विकार से संबंधित बहुत अच्छे से जानते हैं, बुलिमिया भी शायद जानते होंगे। फिलहाल हमारे पास चार ऑप्शन हैं, देखते हैं। ऑप्शन ए अफवाह विकार यानी कि र्यूमिनेशन डिसऑर्डर। अब देखते हैं option B bulimia nervosa, option C anorexia nervosa, option D pica. Question number 910 का जो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer, अफवाह विकार। ये ध्यान रखिएगा, कई तरीके के क्वेश्चन कैसे भी बन सकते हैं। आपने एनोरेक्सिया नर्वोसा तो ठीक है आपने पढ़ लिया क्योंकि ये पूछा जा चुका है पिछले जो DSSSB का एग्ज़ाम हुआ था, बट आगे भी सवाल आ सकते हैं इसके दूसरे रूप में या किसी भी तरीके से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 911 क्या कहता है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, बोल दूंगा तो आप देख लेंगे आराम से। क्वेश्चन नंबर 911 है कि मिर्गी का अर्थ है, जो एपिलेप्सी है उसका अर्थ क्या है? ऑप्शन ए एक विकार जिसमें व्यक्ति को त्वचा की समस्या होती है, ऑप्शन बी एक विकार जिसमें मस्तिष्क का अगला भाग प्रभावित होता है, ऑप्शन सी एक विकार जिसमें शरीर के अंग गल जाते हैं, ऑप्शन डी एक विकार जिसमें मस्तिष्क की तंत्रिका कोशिकाओं की अवस्था बिगड़ जाती है जिससे दौरे पड़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 911 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 912 क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार बच्चे की अधिगम निर्योग्यता की पहचान करता है। अच्छा, अधिगम निर्योग्यता मतलब जो लर्निंग डिसेबिलिटी, अधिगम अक्षमता, तो अच्छा कौन सा करता है, चलिए देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अपमानजनक व्यवहार, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी में क्या है, बी को डी, वाज को सौ एवं इक्कीस को बारह लिखता है। ऑप्शन सी कम अवधान विस्तार एवं उच्च शारीरिक गतिविधि, या फिर ऑप्शन डी मनोभाव का जल्दी जल्दी बदलना। तो क्वेश्चन नंबर 912 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, क्योंकि यही ज़्यादा मैच कर रहा है इससे।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 913, क्वेश्चन नंबर 913 क्या कहता है कि ट्रैकोमा का दूसरा नाम क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए समर्थ, ऑप्शन बी सबलवय, ऑप्शन सी रोहे, ऑप्शन डी प्रेरणा। तो क्वेश्चन नंबर 913 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. Question number 914 देखते हैं कि चित्र पूर्ति परीक्षण क्या है, जो पिक्चर कंप्लीशन टेस्ट क्या है। अब इन चार ऑप्शंस में से देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शाब्दिक परीक्षण, ऑप्शन बी अशाब्दिक परीक्षण, ऑप्शन सी त्वचा परीक्षण, ऑप्शन डी संगीत कला परीक्षण। तो क्वेश्चन नंबर 914 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 915 क्या कहता है कि मोतियाबिंद का प्रमुख लक्षण क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए साफ दिखना, ऑप्शन बी धुंधला दिखना, ऑप्शन सी केवल दूर का दिखना, ऑप्शन डी केवल पास का दिखना। तो क्वेश्चन नंबर 915 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. अगर धुंधला दिखता है, ब्लड विजन होता है, दिखता है इस तरीके का, तो ज़्यादातर हम उसको मोतियाबिंद बोलते हैं, भाई साहब धुंधला दिखने लगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पता चले आपको रतौंधी हो गया एक दिन और थोड़ा सा विटामिन ए की कमी हो गई और थोड़ा थोड़ा धुंधला दिखने लगा, दो दिन बाद सही हो जाएगा तो बोले हमको क्या हो गया, मोतियाबिंद। ऐसा मोतियाबिंद नहीं कहते हैं, किसी को भी कहते हैं कि देखो मोतियाबिंद का शिकार हो गया, मोतियाबिंद तो ऐसे नहीं होता, ये ध्यान रखेंगे, जो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 916 क्या कहता है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। हमारे पास दो कथन है। कथन पहला कि N I E P V D जो national institute for the empowerment of persons with visual disabilities कहाँ स्थित है, देहरादून में। कथन दूसरा क्या कहता है, एन I L D Secunderabad में स्थित है। एन I L D क्या है, national institute of locomotor disabilities, तो ये तो कोलकाता में है, तो ये तो गलत हो गया, ऊपर वाला फिर भी ठीक है। तो आप देखते हैं हमारे पास कथन कौन से, ऑप्शन ए दोनों कथन सही है, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत है, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 916 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, केवल कथन दूसरा गलत है क्योंकि एन I L D Kolkata में है ना कि सिकंदराबाद में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 917 क्या कहता है कि प्रतिरक्षा प्रणाली है, द इम्यून सिस्टम इज. हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए मांसपेशियों का एक समूह, ऑप्शन बी हड्डियों का एक समूह, ऑप्शन सी जैविक प्रक्रियाओं का एक नेटवर्क जो किसी जीव को बीमारियों से बचाती है, ऑप्शन डी शरीर में रोग का कारण। क्वेश्चन नंबर 917 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer.
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 918 कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। अब इनमें से हमारे पास दो कथन फिर से हैं। कथन पहला कि एलिमको कानपुर में है। एलिमको क्या है? Artificial limb manufacturing corporation of India, ये कानपुर में है, बिल्कुल ठीक है। कथन दूसरा क्या कहता है कि एस बी निरतार कटक उड़ीसा में है, ये भी ठीक है। एस बी निरतार क्या है? Swami Vivekananda national institute of rehabilitation training and research, तो ये भी ठीक है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही है, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत है, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 918 का जो हमारे सही जवाब है option A is the correct answer, क्योंकि दोनों कथन सही हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 919 क्या कहता है। हमारे पास क्वेश्चन है 919, डाकार रूपरेखा कार्यवाही में कितने अध्याय, जो डाकार फ्रेमवर्क फॉर एक्शन है, आ, तो आखिरकार इसमें कितने अध्याय हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी सेवन। तो क्वेश्चन नंबर 919 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, चार अध्याय। पूछ भी सकता है, नहीं भी पूछ सकता है, किसी भी तरीके के प्रश्न आ सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 920 क्या कहता है कि सुनने में परेशानी वाले विद्यार्थियों के लिए निर्देशों की सर्वोत्तम विधि है। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो पुराने पेपर में आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 920 को देखते हैं। सुनने में परेशानी जो कौन होता है, सुनने में परेशानी मतलब जो हियरिंग लॉस वाले बच्चे होते हैं। तो बेहतर जो निर्देशों की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अमेरिकन सांकेतिक भाषा, option B cued speech, option C कोई अकेली सर्वोत्तम निर्देश विधि नहीं है, ऑप्शन डी कथन पढ़ना यानी कि स्टेटमेंट रीडिंग। तो क्वेश्चन नंबर 920 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, कोई भी अकेली सर्वोत्तम विधि नहीं है। अगर देखा जाए तो हम क्या है, टोटल कम्युनिकेशन का यूज करते हैं। हम किसी भी तरीके से जिस तरीके से बच्चों को समझा सके, पढ़ा सके, उनको ज्ञान हो सके, उनको हम ज्ञान दे सकें, वो सीख सकें, कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकें, वही बेटर है। और कोई ऐसी उचित एक नहीं है, इसलिए हम मल्टी यानी कि जो टोटल कम्युनिकेशन का यूज करते हैं पढ़ाने के लिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 921, क्वेश्चन नंबर 921 कि एनोरेक्सिया नर्वोसा विकृति को सबसे पहले किसने पता लगाया? आपने तो पढ़ लिया कि एनोरेक्स, जो एनोरेक्सिया नर्वोसा है वो खाना से संबंधित विकार है, लेकिन ये भी तो पता होना चाहिए किसने पता लगाया। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A Brady, option B Lassar, option C sir William Gull, option D John Young. तो क्वेश्चन नंबर 921 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer.
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 922 जो कि कथन से संबंधित है कि उपयुक्त विकल्प का चयन करना है दोनों कथन पढ़ के। तो पहला कथन है कि आरटीई एक्ट 2009 में लागू हुआ। कथन दूसरा क्या है कि एनसीएफ 2005 के अध्याय चार में समावेशी शिक्षा का वर्णन है। तो क्वेश्चन नंबर 922 का जो हमारा सही जवाब होगा उसके लिए हम चार कथन हमारे पास ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 922 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. क्यों? क्योंकि केवल कथन पहला ही गलत है। आरटी एक्ट 2009 में नहीं लागू हुआ, एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ है। ये बात आप बहुत अच्छे से जानते हैं और बहुत अच्छे से परिचित भी हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 923। सवाल किस तरीके से आएगा आपको भी नहीं पता, किस तरीके से पूछ सकता है ना, उसका कोई सिलेबस निश्चित है Special Education का, तो इसलिए खूब पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर 923 देखिए कि सेरेब्रल डॉट डॉट से संदर्भित है या किससे संबंधित है, क्योंकि ये सब क्वेश्चंस ना आ चुके हैं और मैक्सिमम लोग गलत करके आते हैं। तो देखते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मांसपेशियों में चोट, ऑप्शन बी मस्तिष्क के किसी भाग से, ऑप्शन सी हड्डियों का टूटना, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 923 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. Cerebral का मतलब होता है मस्तिष्क के किसी भाग से, लेकिन जब सेरेब्रल पॉल्सी जुड़ जाता है तो मस्तिष्क में प्रमस्तिष्क की पक्षाघात हो जाता है, यानी मस्तिष्क के किसी पक्ष में प्रॉब्लम हो जाती है, तब वो पॉलिसी जुड़ता है तब। अदरवाइज हमें option B is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 924 क्या कहता है। कहता है कि अति श्वसन संलक्षण संबंधित है, जो hyper ventilation syndrome is related to, किससे संबंधित है। 924 है हमारा क्वेश्चन। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए श्वास लेने में कठिनाई होना, ऑप्शन बी जोर जोर से श्वास लेना एवं छोड़ना, ऑप्शन सी त्वचा में खराबी या खारबी लिखा है यहाँ पर खराबी होगा, ऑप्शन डी सामान्य सर्दी होना। तो क्वेश्चन नंबर 924 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. जब जोर जोर से श्वास लेना एवं छोड़ना होता है तो अतिश्वसन संलक्षण से संबंधित होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 925 कि भाषा अभिव्यक्ति विकार संबंधित है, यानी कि जो लैंग्वेज एक्सप्रेसिव डिसऑर्डर है वो देखिए संबंधित है किससे। 925 हमारा क्वेश्चन है। आ, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शब्दकोश का सीमित होना, ऑप्शन बी अधिक शब्दकोश होना, ऑप्शन सी चेहरे की चमक कम होना, ऑप्शन डी मस्तिष्क विकार से। तो क्वेश्चन नंबर 925 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. क्यों? अरे भैया एक्सप्रेस तो तभी नहीं कर पाएगा ना जब शब्दकोश का सीमित होगा। अगर अधिक शब्दकोश होगा तो उसको बैठा दोगे शाम से सुबह तक टाए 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 करता रहेगा, खूब स्पीच देगा, बोलता रहेगा, फिर परेशान हो जाता है आदमी।
तो हालांकि यहाँ पर विकार से संबंधित है, तो एक्सप्रेसिव डिसऑर्डर एक्सप्रेस तभी करता है ना जब अंदर कुछ होगा, तो अगर कोई चीज़ सीमित है तो ज़्यादा नहीं कर पाएगा। आप देखिए क्वेश्चन नंबर 926, क्वेश्चन नंबर 926 क्या कहता है कि बधिरांधता वाले व्यक्तियों की शैक्षणिक आवश्यकताएं होती हैं। जो हमारे क्वेश्चन 926 है, कहता है कि बधिरांधता वाले व्यक्तियों की शैक्षणिक आवश्यकताएं होती हैं। कैसी होती है चलिए देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए देखकर सीखना, ऑप्शन बी सुनकर सीखना, ऑप्शन सी करके सीखना, ऑप्शन डी देखकर एवं सुनकर सीखना। इसका जो सही जवाब है क्वेश्चन नंबर 926 का, option C is the correct answer, करके सीखना, क्योंकि ये एक्टिविटी करते हैं। टाइडोमा जो पद्धति होती है इनके लिए उपयोगी होती है। और ये जितने क्वेश्चन है ना ये सब पुराने आपके पेपर में आ चुके हैं, इसलिए इनको भी ध्यान से समझिए, पढ़िए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 927 क्या कहता है कि मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर संबंधित है। मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर संबंधित है किससे? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए महिलाओं में मासिक धर्म, ऑप्शन बी गर्भपात, ऑप्शन सी लैंगिक, ऑप्शन डी पेशाब से, यूरिनरी से। क्वेश्चन नंबर 927 का जो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer. जो मेंस्ट्रुअल है वो वुमेन के महिलाओं में जो मासिक धर्म आता है पीरियड से संबंधित है ये। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 928, क्वेश्चन नंबर 928 क्या कहता है कि बहरुल इस्लाम समिति ने किसकी सिफारिश की थी? देखिए बहरुल इस्लाम समिति क्या है, ये equal opportunity, protection of right, full full participation की बात करता था। तो ये हमारे सभी मिलते हैं किसमें? पीडब्ल्यूडी एक्ट में, आरपीडब्ल्यूडी में तो मिलते ही हैं, लेकिन जब शुरुआत पहली हुई थी तो इसी की सिफारिश किया था। तो हमारे पास देख लीजिए चार ऑप्शन हो गए। ऑप्शन ए विकलांगजन अधिनियम जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट है, ऑप्शन बी राष्ट्रीय न्यास अधिनियम नेशनल ट्रस्ट एक्ट है, ऑप्शन सी भारतीय लुनासी एक्ट है, इंडियन लुनासी एक्ट है, ऑप्शन डी मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम मेंटल हेल्थ एक्ट है। तो क्वेश्चन नंबर 928 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, person with disabilities act जो 1995 में बना था, इसी की सिफारिश की थी। सवाल कहीं से भी आ सकता है, बस पढ़ते रहिए। अब पूछ लिया ना, एकदम नया नया सवाल होता है, फिर दिक्कत करता है, एग्जाम में दिक्कत करता है, इसलिए पढ़ते रहिए, सोचते रहिए। हालांकि बहुत नज़दीक एग्जाम है। अब नौ सौ उनतीस देखिए कि डिस्काइनेटिक को अन्य किस नाम से जाना जाता है। ये सब सवाल आ चुके हैं आपके पिछले एग्जाम में। डिस्काइनेटिक को अन्य किस नाम से जाना जाता है जो कंट्रोलिंग प्रॉब्लम को दर्शाता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए एनीमिया, एनीमिया जानते हैं आप, क्यों? क्योंकि एनीमिया क्या है, जब ब्लड की कमी होती है, खून की कमी होती है, एनीमिया कहलाता है। Option B athetoid, option C गुलाबी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ उनतीस का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. जो एथेटोइड है ये इस, इसको हम डिस्काइनेटिक भी कहते हैं।
आप देखिए क्वेश्चन नंबर 930 क्या कहता है कि यदि किसी व्यक्ति को समाज हमेशा उसकी कमियों को प्रदर्शित करता है तो व्यक्ति हो सकता है। आजकल तो ये समाज का रवैया ही हो गया है, अवेयरनेस ना होने के कारण ये सब आम बात हो गई है। लेकिन फिर भी हमारे पास अगर चार ऑप्शन है तो देखते हैं इन्हीं में से संतुष्ट होते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केवल मानसिक रूप से ग्रसित होगा, ऑप्शन बी केवल केवल सामाजिक रूप से ग्रसित होगा, ऑप्शन सी मानसिक एवं सामाजिक रूप से ग्रसित होगा, ऑप्शन डी केवल व्यवहारिक रूप से ग्रसित होगा। एक बात हमेशा ध्यान रखिए, जहाँ पर लिखा हो केवल वहाँ अपने आप कट हो जाता है, तो सही क्या होगा? Option C is the correct answer. 930 का हमारा क्या होगा? Option C is the correct answer. अरे भैया कोई फिजिकली हो गया, अब मानसिक रूप से हो गया, उसको हमेशा कहती है तो पागल है, कुछ करता ही नहीं है, बहुत पीछा है। अब बेचारा वो मनोसामाजिक हो जाता है धीरे धीरे। जो एरिक एरिक्सन महोदय है ना, उनकी समस्या से भी ग्रसित हो जाता है बहुत सारा। तो इसे सारी चीज़ें नहीं करना चाहिए, हमेशा मोटिवेशन और हमेशा सहानुभूति नहीं बल्कि समानुभूति की भावना रखना चाहिए। तो ये 930 का जो हमारा ऑप्शन सी सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 931 क्या कहता है कि शिक्षण अधिगम का मनोवैज्ञानिक आधार किस पर निर्भर करता है। 931 है हमारे पास चार ऑप्शन। शिक्षण मनोवैज्ञानिक का शिक्षण अधिगम का मनोवैज्ञानिक आधार किस पर निर्भर करता है, ये आ चुका है एग्जाम में, हाल ही में एग्जाम हुआ है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए लैंग्वेज यानी कि भाषा, ऑप्शन बी विषय वस्तु यानी कि कंटेंट, ऑप्शन सी शिक्षण के तरीके यानी कि टीचिंग स्टाइल, ऑप्शन डी भावात्मक विकास स्तर यानी कि इमोशनल डेवलपमेंट स्टेटस। तो क्वेश्चन नंबर 931 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. Teaching style होगा तभी ना बेहतर होगा, इसी से सब कुछ होता है। आपका टीचिंग स्टाइल ठीक नहीं है, बच्चे कभी सीख नहीं सकते, आप लाख कोशिश कर लीजिए। तो शिक्षण अधिगम का एक साइकोलॉजिकली कैसे हम बेहतर कर सकते हैं, तो that is, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 932 बेहतर सवाल है आपके लिए एग्जाम के दृष्टिकोण से, और ये ऐसे सवाल आ भी चुके हैं लेकिन ये दूसरे तरीके से आया था, मैंने इसको दूसरे तरीके से बनाया हुआ है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 932 कहता क्या है कि दृष्टि तीक्ष्णता जो विजुअल इक्विटी है बीस बटा बीस स्नेलन संबंधित है। अब बीस बटा बीस क्या है, ये नॉर्मल स्थिति को दर्शाता है, ध्यान रखिएगा। जैस जिस तरीके से सिक्स बाई सिक्स एक नॉर्मल व्यक्ति की बेटर आई को दर्शाता है, और मैं उसको भी बताता हूं, उसी तरीके से बीस बटा बीस स्नेलन संबंधित है। किससे संबंधित है पहले देख लेते हैं, मैं आपको सिक्स बाई सिक्स भी समझा देता हूं। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A metre, option B feet, option C centimetre, option D litre. तो क्वेश्चन नंबर 932 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ध्यान रखिए जब भी बटा बीस बटा की बात आ जाए तो वो फीट से संबंधित होगा, फुट। और जब भी बात आ जाए छः बटे सिक्स सिक्स बाई तो वो मीटर से संबंधित होगा, ध्यान रखेंगे। स्नेलन चार्ट आप बहुत अच्छे से जानते हैं, हरमन स्नेलन महोदय ने दिया था। मैं बी आई के थ्योरी वीडियो में अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था, अगर आप उसे देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। सवाल कैसे भी बन सकता है, बशर्ते आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, बाकी सवाल कैसे पूछेगा वो कोई नहीं जानता है, अपना काम है कोशिश करना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर है 933, क्वेश्चन नंबर है 933 क्या कहता है कि निम्नलिखित में से आनुवंशिक रोग है। अब यहाँ पर आनुवंशिक रोग की बात करना है। अब देखिए जो 933 कहा, जो हमने अभी पढ़ा कि निम्नलिखित में से आनुवंशिक रोग है। अब देखिए यहाँ पर हेरिडिटी डिजीज देखना है, ध्यान रखिएगा। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात, ऑप्शन बी पार्किंसंस रोग, ऑप्शन सी थैलेसीमिया रोग, ऑप्शन डी श्रवण बाधिता। तो क्वेश्चन नंबर 933 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. बाकी कोई भी अत्यधिक मैच नहीं खाता है आनुवंशिक रोग से, ये आप ध्यान रखेंगे। और ये question D triple S B, REET, इन सभी में आ चुका है, ये बात ध्यान रखिए। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 934। क्वेश्चन नंबर 934 क्या कहता है कि जी ई मेयर्स मायर्स ने विद्यालयों में व्यावसायिक निर्देशन हेतु कितनी सेवाओं का सुझाव दिया है? कितनी सेवाएं दी हैं? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी नौ, ऑप्शन डी चार। तो क्वेश्चन नंबर 934 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, आठ। अब देखिए वहां पर आनुवंशिक विकार था और यहां पर आपको खोजना है 935 कि आनुवंशिक विकार नहीं है, ये ध्यान रखिए, ये नहीं शब्द जुड़ गया है। सवाल को अगर आप एक बार में ना समझ पाएं, अगर सवाल पढ़ने के बाद आपको आंसर समझ में नहीं आ रहे हैं तो फिर से सुनिए। अगर आपको आनुवंशिक विकार से संबंधित या कोई भी सवाल है, सवाल पढ़ने के बाद अगर आपको आंसर समझ में नहीं आ रहे हैं तो सवाल को दोबारा पढ़िए, दोबारा भी नहीं आ रहा तो तिबारा पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। यदि आप सही से सवाल को पढ़ लिए तो आंसर आपकी मुट्ठी में होता है, ये बात हमेशा ध्यान रखिए। हाँ, समय की बचत करनी जरूरी है, लेकिन एक बात ध्यान रखिए, सवाल बहुत अच्छे से पढ़िए, बहुत अच्छे से जवाब मिल जाएगा। फिलहाल हम यहाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर 935 क्या कहता है कि निम्नलिखित में से आनुवंशिक विकार नहीं है, तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए थैलेसीमिया रोग है, ऑप्शन बी सिकल सेल रोग है, ऑप्शन सी पार्किंसंस रोग, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर 935 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, Parkinson's रोग आनुवंशिक विकार नहीं है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 936 देखिए। क्वेश्चन नंबर 936 क्या कहता है? कहता है कि अधिक समय लेने वाली पढ़ाई को क्या कहते हैं? अब ये ये जानते हैं, ये सवाल आ चुका है बड़े अच्छे से और ये इसको हल करना कई लोग मतलब गलत करके बहुत अच्छे से आ जाते हैं। तो अधिक समय लेने वाली पढ़ाई को क्या कहते हैं? तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए विस्तृत पढ़ाई, एक्सपेंडेड स्टडी, ऑप्शन बी गहन पढ़ाई यानी कि deep study, option C sir सरसरी निगाहें पढ़ी पढ़ाई, सरफेस मतलब कि थोड़ा बहुत देख लिया ऊपर ऊपर, चलो ठीक है। आजकल ज़्यादातर बच्चे ऐसे ही पढ़ते हैं, इसके पढ़ने के बाद नॉलेज हो नहीं पाता, फिर एग्जाम कोई क्रैक नहीं हो पाता। तो ऑप्शन डी क्या है? स्कैन करना, स्कैनिंग। तो क्वेश्चन नंबर 936 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. कहता है जब डीप स्टडी करते हैं तो उसको हम कहते हैं अधिक समय लेने वाली पढ़ाई को हम डीप स्टडी वाली पढ़ाई कहते हैं, गहन स्टडी वाली पढ़ाई कहते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 937 क्या कहता है, यह भी आपके लिए बेहतर है, ध्यान से इसको पढ़िए। 937 कहता है कि मार्गदर्शन के लिए, मार्गदर्शन के लिए जानकारी एकत्र करने की गैर परीक्षण विधि जो ऐसी है जो नॉन टेस्टिंग है, ध्यान रखिए। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए उपलब्धि परीक्षण, ऑप्शन बी बुद्धि परीक्षण, option C case study, option D अभिक्षमता परीक्षण। तो क्वेश्चन नंबर 937 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. अरे सीधा सा मतलब है जहाँ जहाँ जानकारी एकत्रित करते हैं तो जानकारी एकत्रित करने के लिए तो हम इसी का प्रयोग करते हैं ना, वो भी केस स्टडी क्या है, कोई टेस्टिंग थोड़ी है ये, ये तो हम जानकारी एकत्रित करने के लिए यूज करते हैं, तो इसलिए हमारा केस स्टडी है, इसलिए option C is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 938 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 938 क्या कहता है कि ब्रेस संबंधित है। ये ब्रेस क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शारीरिक समस्या से, ऑप्शन बी मानसिक समस्या से, ऑप्शन सी सामाजिक समस्या से, ऑप्शन डी आर्थिक समस्या से। तो क्वेश्चन नंबर 938 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. अब देखते हैं जैसे कि हम आ, जो हमारा सपोर्टिव चीज़ होता है, एक पट्टा टाइप का हमारे नी में हो गया, हमारे कंधे से नीचे बैक में हो गया, जब इस तरीके का सपोर्ट करते हैं पट्टा लगा के तो उसको हम ब्रेस कहते हैं। ये भी ध्यान रखिए। कैलिपर्स अलग चीज़ है, उसको हम ब्रेस नहीं कहते, वो अलग चीज़ है। क्वेश्चन नंबर नौ सौ उनतालीस क्या कहता है, चलिए इसको देखते हैं। कहता है कि सिखाने से पहले किया गया आकलन क्या कहलाता है। बिल्कुल सही बात है, आजकल तो हम यही करते हैं, सिखाने से पहले तो आकलन करते ही नहीं, सीधा कक्षा में गए और सीधा पढ़ाना शुरू कर देते हैं, फिर पता चला कि बच्चे को समझ में ही नहीं आया, तो भैया पहले देख लो। तो हम देखते हैं जरा, चार ऑप्शन है हमारे पास। Option A assessment for learning, option B assessment of learning, option C assessment as learning, option D none of these, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ उनतालीस का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, assessment for learning. Hindi में कहते हैं कि सीखने के लिए आकलन, तो सीखने के लिए आकलन पहले ही तो किया जाएगा, सीखने के बाद का आकलन तो असेसमेंट ऑफ लर्निंग होता है, है ना। जब छमाही आपका एग्जाम होता है, जब आपका वार्षिक एग्जाम होता है तो असेसमेंट ऑफ लर्निंग होता है, ध्यान रखिएगा। हाँ, ये छोटी छोटी चीज़ें, लेकिन फिर बाद में क्या करती है, अरे यार गलती कराए हम, छोटी सी मिस्टेक कराए। तो ये बात आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है एकदम। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 940, 940 क्या कहता है, चलिए देख लेते हैं कि स्पाइना बाइफिडा वाले बच्चों के लिए यह आवश्यक नहीं है। अब 940 का देखना है, जो स्पाइना बाइफिडा, स्पाइना बाइफिडा जानते हैं ना कैसे बच्चे होते हैं जो बैक से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Baisakhi, option B wheelchair, option C tricycle, option D श्रवण यंत्र। तो क्वेश्चन नंबर 940 का हमारा सही जवाब क्या, ऑप्शन डी। अरे भैया श्रवण यंत्र क्यों होगा, यही संबंधित नहीं है, यही आवश्यक नहीं है, क्योंकि श्रवण यंत्र तो श्रवण बाधित बच्चों से रिलेटेड है, हियरिंग इंपेयरमेंट बच्चों से रिलेटेड है, इसलिए इसको रिलेट नहीं करता, इसलिए ऑप्शन सही नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 941, 941 क्या कहता है, क्योंकि ये तो कथन वाला है, अब तो कथन वाले बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, देखते हैं हम। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 941 कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। हमारे पास दो कथन है। कथन पहला कि I S L R T C is located in Bhopal, कि I S L R T C कहाँ स्थित है, भोपाल में, जो कि बिल्कुल गलत है, जो कि ये नई दिल्ली में है। कथन दूसरा क्या है, एन सी एफ की दूसरी रूपरेखा 2005 में बनी। आप तो बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये तो बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि आप इतना ही जानते हैं कि एन सी एफ 2005 में, बहुत बढ़िया, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि एन सी एफ की चार रूपरेखाएं बन चुकी हैं और जो 2005 है ये चौथी रूपरेखा है। पहली बनी थी 1975 में, दूसरी बनी थी 1988 में, तीसरी बनी थी 2000 में और चौथी बनी थी 2005 में। ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिए। देखिए बात DSSSB के क्वेश्चन की नहीं है, किसी भी एग्जाम में बैठिए, आपका कॉन्सेप्ट टोटल क्लियर है, कहीं से भी सवाल करे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पहला क्या है, गलत है, दूसरा कथन क्या है, वो भी गलत है। तो जब दोनों गलत हैं तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही है, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत है, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 941 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. क्यों? क्योंकि दोनों कथन गलत है। अब फिर से देखिए कथन वाला आ गया। क्वेश्चन नंबर 942 क्या कहता है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। फिर से देखते हैं भैया कौन कौन से कथन है। पहला कथन क्या है कि एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई। कथन दूसरा क्या है कि सबसे पहले एकीकृत शिक्षा की अवधारणा का जन्म हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। अगर हम तीन ही चीज़ों को ले लें, special education, integrated education, inclusive education, तो भी वो बीच में आता है, तो ये भी गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 942 के ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए दोनों कथन सही है, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन पहला गलत है, ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। तो क्वेश्चन नंबर 942 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. क्यों? कह रहा है केवल कथन दूसरा गलत है, पहला ठीक है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ तैंतालीस, क्वेश्चन नंबर नौ सौ तैंतालीस क्या कहता है कि ऐसी कौन सी समस्या है जिसे गुलाबी नाम से जाना जाता है। वाह, ध्यान रहे वो अवेयरनेस कलर हैं जो गुलाबी कलर किसी अन्य डिसेबिलिटी को शो करते हैं, उसका वीडियो अलग देख लीजिए, डिसेबिलिटी अवेयरनेस कलर बनाया हुआ है, आपको मिल जाएगा अलग से वीडियो सीरीज में, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ऐसी कौन सी समस्या है जिसे गुलाबी नाम से जाना जाता है। आप तो आ जाएगा तो बोले साहब गुलाबी क्या है, ये तो रंग है, तो लेकिन फिर आप देखते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चिंतन समस्या, ऑप्शन बी मानसिक समस्या, option B rosacea, option D B vitiligo. तो क्वेश्चन नंबर 943 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. अच्छा ये होता क्या है, जो हमारे गाल में गुलाबी कलर के चित्ता चित्ता हो जाता है ना, मतलब एक दाने टाइप के गुलाबी कलर के, और बड़ी दिक्कत होती है, दर्द होता है, खुजली होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, रोजेसी। ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ चवालीस, नौ सौ चवालीस देखते हैं। कहता है कि एक अक्षम बच्चे के लिए नाटक का अनुभव डॉट डॉट के उद्देश्य को पूरा करता है। नाटक तो बहुत अच्छी चीज़ है, आजकल तो नाटक के द्वारा पढ़ाओ सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, लेकिन हम तो केवल लेक्चर मेथड ही पढ़ाते हैं। पर चलिए देखते हैं, फिलहाल हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A education, option B शिक्षा और चिकित्सा दोनों, ऑप्शन सी समस्या निरूपण, ऑप्शन डी शिक्षा और समस्या निरूपण दोनों। तो समस्या निरूपण का मतलब होता है प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करना, तो ये तो होगा नहीं, डी ऑप्शन होगा नहीं क्योंकि ये तो अलग है, केवल एजुकेशन होगा नहीं, इसलिए ऑप्शन क्वेश्चन नंबर नौ सौ चवालीस का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, education and medical, चिकित्सा का भी काम कर देता है। आजकल जानते हैं कि बहुत सारे लोगों को व्यवहारिक रूप से, बहुत सारे लोगों को कॉन्सेप्ट या कॉन्सेप्चुअल रूप से कई सारी चीज़ों को दूर करने के लिए हम नाटक का प्रयोग करते हैं, विभिन्न प्रकार के रोल, रोल मॉडल का प्रयोग करते हैं, कई सारी चीज़ों का उपयोग करते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 945 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 945 जो कहता है कि विशिष्ट बालक का संबंध होता है, विशिष्ट बालक का संबंध होता है। हम कहते हैं यार भाई साहब स्पेसिफिक चाइल्ड है, ठीक है स्पेसिफिक चाइल्ड है, तो चलिए देखते हैं हमारे पास ऑप्शन ए शिक्षा से, ऑप्शन बी बुद्धि से, ऑप्शन सी पाठ्य सामग्री से, ऑप्शन डी खेल से। तो क्वेश्चन नंबर 945 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. हम इंटेलिजेंस से लेते हैं, बोले साहब स्पेसिफिक यस उसकी बुद्धि की कमी है यार, वो सही नहीं है इसलिए। क्यों, जब यार विकलांग है तो उसके पास सोच समझ नहीं सकता, वो तो पढ़ लिख भी नहीं सकता, ये हमारे समाज की धारणा है, हम ज़्यादातर उसी को लेते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, हमारा अब सिचुएशन बदल गया है, अब आ गया हमारा इंक्लूजन, अब हमारा मेन स्ट्रीमिंग चलता है जहां पर ये सब चीज़ें नहीं सोची जाती हैं। लेकिन आज भी अगर इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो जवाब आपका यही सही होता है, क्योंकि आज भी हमारे समाज में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो आज भी किसी व्यक्ति की किसी समस्या को विकलांग मानते हैं।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ छियालीस, क्वेश्चन नंबर नौ सौ छियालीस कहता है कि यदि एक बच्चा आपकी कक्षा में अति चंचल है तो आप क्या करेंगे? सही बात है, सपोज आप ही टीचर हैं, अभी तो मान लीजिए एग्जाम देंगे फिर टीचर बन जाएंगे, आपके बच्चा कक्षा में आ गया और बहुत उधम मचाता है, एक दूसरे को मारता है, कभी-कभी तो आपको भी कुछ भी फेंक के मार देता है, तब आप क्या करेंगे बताइए? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, उसको कक्षा से बाहर निकाल देंगे, ये तो बिल्कुल गलत है, इसका मतलब आपके पास शिक्षा के गुण नहीं है। ऑप्शन बी, उसे कुछ काम दे देंगे, ये थोड़ा ठीक लग रहा है। ऑप्शन सी, अन्य बच्चों को उसे समझाने के लिए, अरे अन्य बच्चों को ही तो मार रहे हो, क्या समझाएंगे, वो तो मारपीट करेंगे। ऑप्शन डी, इसे प्रधानाचार्य से शिकायत करेंगे। शिकायत करने का मतलब है कि आपके पास वो काबिलियत नहीं है कि उसे कर सके, और आप एक टीचर हैं, आप अपने क्लास के बच्चों को डील करना आपकी जिम्मेदारी है, टोटल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ छियालीस का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. भैया उसे कुछ काम दे दो, बिजी हो जाएगा, अरे उसके इंटरेस्ट का दे दो, अपने पास बुला लो, चौक डस्टर कुछ भी है दे दो। हाँ, ऐसी चीज़ें मत दो जो नुकीला हो, जिससे किसी को अन्य नुकसान पहुंचा सके। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ सैंतालीस क्या कहता है। नौ सौ सैंतालीस क्या कहता है, हमारे पास इसके लिए चार ऑप्शन होंगे। सैंतालीस क्वेश्चन देखते हैं। श्रवण हानि वाले बच्चे, मतलब जो हियरिंग लॉस वाले, हियरिंग इंपेयरमेंट वाले बच्चे होते हैं, उनके लिए पहचान करना और सेवा उपलब्ध कराना डॉट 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 कहलाता है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए परिवार प्रशिक्षण, ऑप्शन बी श्रवण विज्ञान, ऑप्शन सी सहायक तकनीक, ऑप्शन डी भौतिक चिकित्सा। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ सैंतालीस का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, श्रवण विज्ञान। अरे भैया ऑडियोलॉजी के अंतर्गत ही तो हम करेंगे उसकी जांच, फिजियोथेरेपी के अंतर्गत थोड़ी कान की जांच करेंगे, परिवार को प्रशिक्षण देंगे तो उसकी कान की जांच थोड़ी हो जाएगी, ये ध्यान रखेंगे हम लोग। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ सौ अड़तालीस। नौ सौ अड़तालीस क्या कहता है कि व्यक्तिगत विभिन्नता वंशानुगत कारकों तथा डॉट डॉट के बीच जटिल परस्पर क्रिया का है। अब ये तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि वंशानुगत कारक हो गया, मतलब वंशानुगत और एक चीज़ और जुड़ जाएगी। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A genes, option B जन्मजात लक्षणों, ऑप्शन सी अनुवांशिक बनावट, ऑप्शन डी वातावरण। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ अड़तालीस का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. और आप जानते हैं कि हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट जुड़ गया, इन्हीं से पूरा डेवलपमेंट होता है मनुष्य का, यही दो फैक्टर है, इन्हीं में सारी चीज़ समाहित है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ उनचास क्या कहता है। ये तो भैया पद वाला आ गया, अब ये, ये जरूरी है, ऐसे क्वेश्चन बार बार पूछता है, चाहे डी टी प्लस बी हो, आजकल तो सभी एग्जाम में पूछने लगा है। देखिए क्या कहता है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से है।
तो हमारे पास जैसे कि पहला है डिसेबिलिटी, वो क्या है, एक सिंगल प्रॉब्लम है। मतलब अगर किसी को डिसेबिलिटी कहेंगे तो एक क्षेत्र में फंक्शनली प्रॉब्लम कहेंगे, लेकिन अगर वो हैंडीकेप हो गया तब क्या होगा? Option A multiple problem, option B क्षति, ऑप्शन सी मानसिक समस्या, ऑप्शन डी सामाजिक समस्या। तो क्वेश्चन नंबर नौ सौ उनचास का जो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer, multiple problem होगा। पूछिए क्यों? देखिए, हम हैंडीकैप किसी को ऐसे नहीं कह सकते, हैंडीकैप को हिंदी में विकलांग कहते हैं। आजकल हम किसी को भी विकलांग शब्द कह देते हैं, लेकिन विकलांग उसे कहते हैं जिसमें एक नहीं बल्कि समस्याओं का समूह होता है, जबकि एक से अधिक समस्याएं होती हैं। किस कोई अगर मान लीजिए कि हम मानसिक समस्या पर टिक कर दें तो इसका मतलब केवल मानसिक समस्या है। तो मानसिक समस्या में जैसे कि बुद्धि से संबंधित प्रॉब्लम है, अब एक बच्चा बहुत अच्छे से कर लिया, दूसरे में कार्यात्मक मतलब सही नहीं किया, वो देर से किया, तो मतलब कार्य, कार्य करने में अच्छा है बुद्धि के तरीके से, तो कार्यात्मक हो जाएगा। और कार्यात्मक चीज़ों में जब कमी होती है तो according to W H O हो, चाहे वो I C F international classification of functioning हो, वो दर्शाता है हमारे डिसेबिलिटी को। ये आप ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर फिलहाल जो हमारा सही जवाब है नौ सौ उनचास का, वो क्या है? Option A is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ सौ पचास क्या कहता है ये कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अब यहाँ पर आपको देखना है कि सत्य कौन सा है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, आनुवंशिक विकारों से दृष्टिबाधिता नहीं होती है। ऑप्शन बी, बधिरांध व्यक्ति संप्रेषण नहीं कर सकते। ऑप्शन सी, अध्ययन सब, सर्वोत्तम रूप से कक्षा में होता है। ऑप्शन डी, बधिरांध बच्चों को प्रशिक्षित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 950 का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी, बिल्कुल यही हमारा कथन सत्य है, बाकी तो सब इधर उधर को दर्शा रहे हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि आनुवंशिक विकारों से कह रहा है दृष्टिबाधिता नहीं होती। क्यों नहीं होती भैया, क्यों नहीं होती? बहुत सारे लोग होते हैं जो बचपन से ही निकलते हैं, पता चले कि उसके मम्मी पापा भी हैं, वो भी निकल गया, तब क्या करेंगे? तब तो हो सकता है ना। जैसे कि बी कह रहा है कि बदरान व्यक्ति संप्रेषण नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते? आज हेलन केलर को देखिए, क्या क्या आपको आ, कितने अच्छे मोटी मोटिवेशन दे के गई, कितनी बेहतरीन है जो स्नातक करने वाली पहली लेडी बनी। तो ऐसा तो नहीं कहा जा सकता ना। सी देखिए, अध्ययन सर्वोत्तम रूप से कक्षा में हो तो का है भैया, कक्षा में थोड़ी होता है। आजकल तो लोग फील्ड में ले जाते हैं, आजकल तो लोग घुमाने ले जाते हैं, कक्षा को छोड़ करके ग्राउंड में पढ़ाते हैं, तो क्या वहाँ नहीं होता? होता है। तो इसलिए option D is the correct answer. तो ये आज के हमारे फिफ्टी क्वेश्चंस, I hope आपको पसंद आए होंगे। आ, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आ, कैसे लगे क्वेश्चंस, और सभी को शुभकामनाएं आने वाले एग्ज़ाम के लिए। बढ़िया से तैयारी करिए, बढ़िया से सभी लोग सफल हो जाइए, खुश रहिए, सीखते रहिए, सफल होइए। Best of luck, thank you so much. मिलते हैं अगर कोई और वीडियो बनती है, तब तक के लिए जय हिंद।